Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, उत्तराखंड के महत्वपूर्ण एमसीक्यू की हमारी एक सीरीज चल रही है जिसका पार्ट 45 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूं। इससे पहले इस सीरीज़ के 44 पार्ट्स हमारे YouTube channel study with aim पर अपलोड कर दिए गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इन वीडियोज़ में प्रोवाइड कराए गए हैं। जिन लोगों ने इन वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे YouTube channel study with aim पर विजिट करके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे जो कि आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस, पटवारी, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.3 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, राज्य में जलागम विकास परियोजना यानी ग्राम्या का संचालन किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, उत्तराखंड के सात जनपदों में, उत्तराखंड के सात जनपदों में जलागम विकास परियोजना यानी ग्राम्या परियोजना संचालित है और इसका संचालन किसके द्वारा किया जाता है? इसका संचालन किया जाता है विश्व बैंक के द्वारा। विश्व बैंक के द्वारा ग्राम्या का संचालन किया जाता है और विश्व बैंक का ही अन्य नाम है अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। राज्य में जलागम विकास परियोजना यानी ग्राम्या का संचालन अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुमाऊं में वर्ष 1930 ईस्वी में जंगलात आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? देखिए, कुमाऊं में वर्ष 1930 ईस्वी में जंगलात आंदोलन का नेतृत्व किया हर्षदेव औली ने। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, हर्षदेव औली, इनको काली कुमाऊं का शेर कहा जाता है और हर्षदेव औली का जन्म चंपावत के खेती खान में वर्ष 1890 ईस्वी को हुआ। देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर कांग्रेस सम्मेलन में कुमाऊं क्षेत्र का प्रतिनिधित्व हर्षदेव औली ने किया था और वर्ष 1930 ईस्वी में इन्होंने जंगलात कानून के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस व्यक्ति को तराई का विश्वकर्मा कहा जाता है? देखिए, तराई का विश्वकर्मा कहा जाता है किसको? हेनरी रैमजे को। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए, हेनरी रैमजे जो है, हेनरी रैमजे ने तराई भाबर के विकास हेतु इम्प्रूवमेंट फंड अठारह ईस्वी में स्थापित की थी। इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना की थी किसने? हेनरी रैमजे ने तराई भाबर के विकास हेतु। और देखिए, हेनरी रैमजे जो हैं ये मूल रूप से स्कॉटलैंड के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे हेनरी रैमजे? ये क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर, तो नोट कर लीजिएगा, ये मूल रूप से स्कॉटलैंड के निवासी। अठारह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर अठारह सौ चौरासी ईस्वी तक कमिश्नर के पद पर रहे, जो कि कुमाऊं के सिक्स्थवें कमिश्नर थे। कुमाऊं के ये सिक्स्थवें कमिश्नर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का एकमात्र अंग्रेजी पत्र जो ब्रिटिश नीतियों का प्रत्यक्ष विरोध करता था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इनमें से राज्य का एकमात्र पत्र कौन सा था जो ब्रिटिश नीतियों का प्रत्यक्ष विरोध करता था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैफिस लाइट। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, वर्ष 1850 ईस्वी के आसपास, वर्ष 1850 ईस्वी के आसपास मैफिस लाइट समाचार पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? जॉन जॉन लेग के द्वारा किया गया। जॉन लेग के द्वारा 1850 के आसपास मैफिस लाइट पत्र का प्रकाशन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विवाह के अवसर पर भूटिया जनजाति के लोग कौन सा नृत्य करते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। विवाह के अवसर पर भूटिया जनजाति के जो लोग होते हैं ये कौन सा नृत्य करते हैं? आपके सामने ऑप्शन है मंडार मंडार नृत्य, पौड़ा नृत्य, जंगबाजी नृत्य या चाचरी नृत्य। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पौड़ा नृत्य। विवाह के अवसर पर भूटिया जनजाति के लोग पौड़ा नृत्य करते हैं। देखिए, पौड़ा नृत्य एक प्रकार का युद्ध युद्ध नृत्य है, एक प्रकार का ये युद्ध नृत्य है और हाथ में, जो कि हाथ में रुमाल लेकर किया जाता है। पौड़ा नृत्य हाथ में रुमाल लेकर किया जाता है। देखिए, भोटिया जनजाति में दामोला विवाह प्रथा पाई जाती है। विवाह की कौन सी प्रथा? दामोला विवाह प्रथा भोटिया जनजाति में पाई जाती है। और इस जनजाति के लोग विवाह को क्या कहते हैं? विवाह को ये लोग कहते हैं दामी। दामी कहते हैं ये लोग विवाह को। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है, नोट डाउन जरूर कीजिए इन पॉइंट्स को। और भोटिया लोग सगाई की रस्म को क्या कहते हैं? सगाई की रस्म को ये लोग कहते हैं थौची।
इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थौची कहते हैं सगाई की रस्म को भोटिया जनजाति में प्रचलित दूसरी विवाह जो प्रथा है ये कौन सी प्रथा है? इसका नाम है तत्सत प्रथा। तो तत्सत और दामोला प्रथा विवाह की प्रथाएं हैं जो कि किस जनजाति में? भोटिया जनजाति में पाई जाती है। और ये लोग विवाह के अवसर पर कौन सा नृत्य करते हैं? पौड़ा नृत्य करते हैं। पौड़ा नृत्य एक युद्ध नृत्य है जो कि हाथ में रुमाल लेकर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रसिद्ध शेरगढ़ दुर्ग की स्थापना किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रसिद्ध शेरगढ़ दुर्ग जो है इसकी स्थापना की थी माधो सिंह भंडारी ने। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए माधो सिंह भंडारी को गर्वभंजक, माधो सिंह भंडारी को गर्व भंजक कहा जाता है। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ? मलेथा टिहरी में, मलेथा टिहरी गढ़वाल में इनका जन्म हुआ। और इनके पिता का नाम था कालू भंडारी। कालू भंडारी माधो सिंह भंडारी के पिता का नाम था। और देखिए माधो सिंह भंडारी ने मलेथा की गोल का निर्माण किया था। मलेथा की गोलियां सुरंग ये कहाँ से? छणेधार, सॉरी छेड़ाधार, छेड़ाधार पहाड़ी पर बनाई। इन्होंने मलेथा की गोल कहाँ पर बनाई? छेड़ाधार पहाड़ी पर बनाई। और चकमा नदी, ध्यान दीजिए चकमा जो नदी है, चकमा नदी या इसको डांगर नदी भी कहा जाता था, चकमा नदी या डांगर नदी से पानी निकाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हस्तालिका मेला किस समुदाय से संबंधित है? देखिए हस्तालिका मेला जो है ये किस समुदाय से? गोरखा समुदाय से संबंधित है। ऑप्शन सेकेंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए गोरखे जो हैं, गोरखों की राजभाषा की बात करें तो उनकी राजभाषा कौन सी थी? गोरखाली। गोरखाली जो है ये गोरखों की राजभाषा थी। गोरखों ने कुमाऊं में पहला बंदोबस्त, पहला बंदोबस्त कब कराया? सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में, सत्रह सौ इक्यानवे बयानबे ईस्वी में किया था, जो कि मालगुजारी से संबंधित था। और ये बंदोबस्त किससे संबंधित था? माल गुजारी से संबंधित था। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। और गरुड़ जाति के गोरखा जो होते थे वो मोस्टा को, मोस्टा को अपना इष्ट मानते थे। किस जाति के गोरखा? गरुड़ जाति के गोरखा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा वीडियो को। डेली ये सीरीज़ आपको रात आठ बजे प्रोवाइड कराई जा रही है, जो कि आ, आपके आगामी सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। Uttarakhand police इसके अलावा पटवारी, लेखपाल सभी एग्ज़ाम के लिए ये इंपॉर्टेंट रहने वाली है ये सीरीज़। तो डेली आठ बजे ये सीरीज़ आपको मिल जाती है हमारे YouTube channel study with aim पर। तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोगों ने नहीं किया है, और वीडियो को शेयर कीजिएगा। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ कि आउट ऑफ ट्वेंटी आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए, और नोट डाउन जरूर कीजिए जो भी आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए जा रहे हैं, काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको आगामी एग्ज़ाम में। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड के लोक साहित्य का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? देखिए उत्तराखंड के लोक साहित्य का भीष्म पितामह कहा जाता है किसको? गोविंद चातक को। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए गोविंद चातक जो हैं इनका संबंध कहाँ से है? इनका संबंध है टिहरी से। और इन्होंने किस पत्रिका का प्रकाशन कराया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पॉइंट रहेगा, नोट कर लीजिए। इन्होंने रैबार, रैबार और अंगार, रैबार व अंगार नामक पत्रिका का प्रकाशन कराया। किसने? गोविंद चातक ने। देखिए इनकी एक एकाकी संग्रह है जिसका नाम क्या है? जंगली फूल। एकाकी संग्रह कौन सा है गोविंद चातक का? जंगली फूल। और इनकी प्रमुख रचनाओं की अगर हम बात करें, नोट कर लीजिए, यहाँ पे लिखना पॉसिबल नहीं हो रहा है, तो प्रमुख रचनाएं जो हैं इनकी कौन-कौन सी हैं? इनकी प्रमुख रचनाएं हैं केकड़े, दूर का आकाश, बांसुरी बजती रही, काला मुंह। इनके कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो आगामी एग्जाम के दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नंद शतशी मेला किस जनपद में लगता है? देखिए नंद शतशी मेला ये कहाँ पर लगता है? ये लगता है आपके नैनीताल जनपद में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके अलावा नंद सतशी मेला के अलावा नैनीताल में और मेले भी आयोजित होते हैं। एक होता है दशहरा मेला, दशहरा मेला लगता है नैनीताल जनपद में। नैनीताल के, नैनीताल जनपद के काला ढूंगी में ये लगता है, काला ढूंगी में लगता है आपका दशहरा मेला नैनीताल जनपद के काला ढूंगी में। इसके अलावा देखिए हरियाली मेला, हरियाली मेला भी नैनीताल जनपद में ही लगता है। नैनीताल जनपद के भीमताल में लगता है हरियाली मेला। और देखिए इसके अलावा जिया रानी का मेला भी आपके नैनीताल जनपद में ही लगता है। तो ये सारे मेले आपको नोट कर लेने हैं। जिया रानी का मेला कहाँ पर? नैनीताल के रानी बाग में लगता है। तो ये सारे मेले नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छलिया महोत्सव किस जनपद में मनाया जाता है? देखिए छलिया महोत्सव ये किस जनपद में ये मनाया जाता है? पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है। छलिया महोत्सव पिथौरागढ़ में मनाया जाता है। और इसके अलावा कनाली छीना, इसके अलावा देखिए कनाली छीना महोत्सव भी पिथौरागढ़ में ही मनाया जाता है। और इसके अलावा गबला देव उत्सव भी पिथौरागढ़ में मनाया जाता है। गबला देव उत्सव, गबला देव उत्सव ये पिथौरागढ़ के किस घाटी में मनाया जाता है? इस तरीके से क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछा जा सकता है। तो गबला उत्सव जो है ये पिथौरागढ़ के दारमा व व्यास घाटियों में मनाया जाता है। दारमा व व्यास घाटी में कौन सा उत्सव? गबला देव उत्सव मनाया जाता है। इसके अलावा देखिए पिथौरागढ़ में कंडाली उत्सव भी मनाया जाता है, जो कि बारह वर्ष बाद मनाया जाता है। बारह वर्षों में एक बार मनाया जाता है कंडाली उत्सव। कहाँ पर? पिथौरागढ़ जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंवार वंशी शासनकाल में काष्ठ भांड बनाए जाने वाले व्यक्तियों को बनाने वाले व्यक्तियों को क्या कहा जाता था? देखिए पंवार वंशी शासनकाल में जो काष्ठ भांड बनाने वाले व्यक्ति होते थे इनको कहा जाता था क्या? चिम्यार। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। पंवार शासनकाल में नरेश के पुत्र को क्या कहा जाता था? युवराज या टीका या इनको कुमार कहा जाता था। और गढ़ राज्य की राजधानी के सुरक्षा अधिकारी को कहा जाता था क्या? गोलदार, गोलदार कहा जाता था। और परगने के सैनिक शासक क्या कहलाते थे? फौजदार कहलाते थे, फौजदार कहलाते थे परगने के सैनिक शासक। और संदेशवाहक को क्या कहा जाता था? चणु कहा जाता था। तो ये सारे पंवार वंश से रिलेटेड पॉइंट हैं, इनको आप नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्वनाथ मंदिर उत्तरकाशी का जीर्णोद्धार किस राजा ने करवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए विश्वनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में स्थित है और इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया सुदर्शन शाह ने। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए विश्वनाथ मंदिर उत्तरकाशी जिले में स्थित है और यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है, यानी कि भगवान शिव का ये मंदिर है। विश्वनाथ मंदिर किस नदी के तट पर? भागीरथी, भागीरथी नदी के तट पर स्थित है और इस मंदिर का पुनर्निर्माण इस मंदिर का पुनर्निर्माण अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में सुदर्शन शाह की पत्नी खनेती ने करवाया था। सुदर्शन शाह की पत्नी कौन थी? महारानी खनेती थी। तो खनेती ने इसका निर्माण पुनर्निर्माण कराया कब? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। और विश्वनाथ मंदिर का निर्माण कत्यूरी शैली में हुआ है। किस शैली में इस मंदिर का निर्माण किया गया है? कत्यूरी शैली में इस मंदिर का निर्माण किया गया है विश्वनाथ मंदिर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तु शिरोमणि नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वास्तु शिरोमणि नामक जो ग्रंथ है इसके रचनाकार हैं कौन? साहित्यकार शंकर। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और आप सभी से पर्सनली रिक्वेस्ट है मेरा, जिन लोगों ने अभी भी हमारी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए पसंद आ रही है तो। अगला है राजराजेश्वरी देवी का प्राचीन मंदिर कहाँ पर स्थित है? देखिए राजराजेश्वरी देवी का प्राचीन मंदिर है श्रीनगर में। ऑप्शन सेकेंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और देखिए श्रीनगर में एक और मंदिर है किलकिलेश्वर मंदिर। किल किलेश्वर मंदिर कहाँ पर है? श्रीनगर में स्थित है, जिसकी स्थापना शंकराचार्य ने की थी। किलकिलेश्वर मंदिर की स्थापना किसने की थी? शंकराचार्य ने। यह मंदिर अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। और देखिए श्रीनगर में शंकर मठ, श्रीनगर में है शंकर मठ, शंकर मठ कहाँ पर है? श्रीनगर में स्थित है। और इसका निर्माण किसने कराया था? आदि गुरु शंकराचार्य के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। और ये कहाँ पर लोकेटेड है? श्रीनगर में लोकेटेड है। ये चीज़ें ध्यान रखनी है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है इनको नोट जरूर कीजिए। अगला देखिए, गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? तो देखिए पत्रकारिता का पूछा है यहाँ पे, पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? विशंबर दत्त चंदोला को। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का। देखिए विशंबर दत्त चंदोला, इनका जन्म 1879 को, इनका जन्म कब हुआ? 1879 को पौड़ी गढ़वाल के थापली गांव में हुआ था। इनका जन्म कहाँ पर? पौड़ी के थापली गांव में हुआ। और गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है विशंबर दत्त चंदोला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोटिया जनजाति का ग्रीष्मकालीन आवास कहलाता है। देखिए भोटिया जनजाति जो है इनका ग्रीष्मकालीन आवास क्या कहलाता है? ये कहलाता है मैत। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए भोटिया जनजाति जो है ये पशुपालक जनजाति है, पशुपालक ये जनजाति है भोटिया जनजाति, जो ग्रीष्मकाल में बुग्यालों की तरफ निवास करने जाते हैं। भोटिया जनजाति के ग्रीष्मकालीन आवास को मैत कहा जाता है। और देखिए इनके शीतकालीन आवास की बात करें, इनके शीतकालीन आवास को क्या कहा जाता है? मुनसा या मुंडा।
मुंसा या मुंडा इनके शीतकालीन आवास को कहते हैं। और देखिएगा साई देवता की पूजा ये लोग, इस जनजाति के लोग खोए हुए पशुओं का पता लगाने के लिए करते हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है, बताइए कि कौन सी ऐसी जनजाति है जो खोए हुए पशुओं का पता लगाने के लिए साई देवता की पूजा करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सी जनजाति है, भोटिया जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दीवान सिंह भाकुनी का संबंध है। देखिए दीवान सिंह भाकुनी जो है इनका संबंध है औषधि विज्ञान से। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दीवान सिंह भाकुनी औषधि विज्ञान से जुड़े हुए हैं, जिन्हें 1989 में, इनको 1989 ईस्वी में सी वी रमन पुरस्कार मिला था। सी वी रमन पुरस्कार मिला 1989 में और 1975 में, 1975 में इनको शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड मिला 1975 ईस्वी में। और ये कहाँ के निवासी हैं? दीवान सिंह भाकुनी ये अल्मोड़ा के निवासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौरा अट्ठावली किस जनजाति का त्योहार है? देखिए गौरा अट्ठावली मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ये किस जनजाति का त्योहार है? ये है राजी जनजाति का त्योहार। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। राजी जनजाति के प्रमुख त्योहारों की अगर हम बात करें तो इस जनजाति के प्रमुख त्योहार कौन-कौन से हैं, नोट कर लीजिए। कर्क व मकर, कर्क व मकर जो है ये राजी जनजाति के प्रमुख त्योहार हैं। और प्रमुख देवता जो है इनके ये कौन है? ये है बागनाथ। बागनाथ प्रमुख देवता हैं राजी जनजाति के। और ये लोग गणनाथ, मलयनाथ, मल्लिकार्जुन व धुरमल देवी की, छुरमल देवी देवता की पूजा करते हैं। ये ध्यान में रखिएगा, मल्लिकार्जुन, गणनाथ, मलयनाथ व छुरमल देवी देवता की ये लोग पूजा करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बोग उडियार किस जनपद में स्थित है? देखिए बोग उडियार ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखिए पिथौरागढ़ में एक उडियार और है जिसका नाम क्या है? पिंखू उडियार। नोट कर लीजिए, पिंखू नामक उडियार भी पिथौरागढ़ में ही स्थित है। पिथौरागढ़ के धारचूला में, पिथौरागढ़ के धारचूला में स्थित है कौन सा? पिंखू उडियार। और देखिए इसके अलावा देखिए यहाँ पे छीनी गुफा भी स्थित है। छीनी नामक जो गुफा है ये कहाँ पर? ये है आपके पिथौरागढ़ में। और भाटकोट गुफा, इसके अलावा धर्म जाति गुफा भी पिथौरागढ़ में ही स्थित है। भाटकोट गुफा, धर्म जाति गुफा, चीनी गुफा, ये सारी गुफाएं कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। तो आपको ये पॉइंट नोट कर लेने हैं। अगला देखिएगा, नौठा कौतिक उत्सव किस जनपद में मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए नौठा कौतिक उत्सव ये मनाया जाता है चमोली जनपद में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए नौठा कौतिक उत्सव जो है ये चमोली के किस धाम में? आदि बद्री धाम में मनाया जाता है। आदि बद्री धाम में ये उत्सव मनाया जाता है जो कि पाषाण युद्ध के लिए, ये जो आपका उत्सव है ये किसके लिए? पाषाण युद्ध के लिए प्रसिद्ध है। आदि बद्री धाम में नौठा कौतिक उत्सव को क्या कहा जाता है? हिमालय महोत्सव के नाम से जाना जाता है। तो हिमालय महोत्सव के नाम से किसको जाना जाता है? नौठा कौतिक उत्सव को ही जाना जाता है। तो ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।